कोशें नमबर 268 डबल स्टार के टिगरी कोश्चेंट इस नंसी आटी एक्जांपल एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कोश्चन फोर बोर्ड एक्जाम्स और बोर्ड एक्जाम में दोजार इफ आम नौट रॉंग इक्टीस यह वाइस में इसकी के स्टेडी आ चुकी है औ उन्हों ने कम से कम दो से तीन बार यह एक्जाम में डाल चुके हैं कोश्चन इस एन अपार्चे हलिकॉप्टर ऑफ एनमीज फ्लाइं अलॉंग दा कर्व वाई इक्वल्स टू एक्स्वार प्लस सेवन आप सबको पता हैं कि वाई इक्वाई इक्वार प्लस सेवन एक कौ जाशा बन रहा हो क्योंकि जनुर्य ओगा य एक्वार प्लस टो और इजिए बन रहा होता है तो यह बन गावाई को एक्सक्रीर प्लस सेवन तो यह पॉइंट तो मेरे पास आगया जीरो कॉमा सेवन इस पूरे कॉस्चन की एक्वेशन है य निया तक लोजिक समझाया आग एक सोल्जर प्लेज़ आग्ट 3,7 3,7 अगर यह 1,2 और 3 कुछ ऐसा लो और यहां पर एक सोल्जर प्लेज़ आग्ट इस पुजीशन पर 3,7 पर इस वांच ती शूट डाउन गाउग्टर को तो इस पूरी कौॉप पर गूम रहे हैं कि अना तो कि मैं ने तब हिट करना है जब helicopter मेरे nearest है मैं मन में सोचता हूँ कि यह वो point है जब उसमें hit करने जो उसके नियर दिखने में लग रहा ना nearest तो इस point के coordinates x, y होंगे बोलो yes or no अगर मैं कहूँ इस point के coordinates x, y है तो क्या मैं इस point के coordinates x, x square plus 7 लिख सकता हूँ किये कैसे कर दिया क्या है किया कि इसमें कोई डाउट भलो और MAY क्या कि इस पॉइंट कोकर मैं A कह नमें बहुत हएं हर्षित और इस को बीगा कैह दूं यह किसकी की सूरा है या B के मिनिंमम होने की और एक को कॉडिनेट मैं नंदों के बीच के लेंट को क्या बोलते हैं डिस्टेंस तो कौन सा फॉर्मॉला तो बताओ मेरे को कुछ सिखाने की ज़रोग थी नहीं कुछ भी सिखाने की ज़रोग नहीं थी येस उस पॉइंट के ओपर हर वाइड है को बटा हर टुडी प्लेंट इस एक को मावा य मैंने लिखा एक्स को मावाइड वाइड ग्याप उट कर दिया एक स्कुएर प्लास सेमल कि और अच्छे एंट लिखते हैं स्कूल में नंबर की तो लेने हैं ठीक है आजो लेक एक्स कॉमा वाइड बीडा पॉइ से अफ दी हेलिकॉप्टर तू दा पॉइंट तू दा सोल्जर ऐसे लिख दो इसमें को दिक्कत बोलो इस पॉइंट को मैंने ए पॉइंट कह दिया अवय पॉइंट सो दिएपोर ए एक्स सक्माय ऒाइंट को क्या ब ग्लस बॉइंट ब्लस मीनगों क्या ढ़ाहि अदू मीम क्या दिखाने ए सब्सक्राइब ए पटम एब आपी यसे भी आपेश्ट टू मीम सो a b क्या बनेगा विटा a b क्या बनेगा अब दिस्टेंस को दिक्रत ने फंक्शन लिए इस्टेंस क्या होते इस्टेंस वह में ले आवे x2-1 whole square plus y2-1 all under the root x-7 whole square plus x square plus 7-7 whole square all under the root बोलो x-3 sorry 7 लिख दिया मैंने 3 whole square ठीक है बच्चा अब 7 और 7 दो दिया यहां मना a-b का whole square a square plus b square minus 2ab plus x 3 power 4 कोई यहां पर doubt अब मैं आपको एक special के टिकरी के question है पूरी मेरी sheet में साथ से आठ ऐसे question होंगे और ncrt और exemplar को मिला के total चार ऐसे question है जिसमें जो मेरा function है root में आता है जो मेरा function किसमें आता है root में वहां पर आपको एक special special instruction दे रहा हूं इसको याद रखना अगर अगर कोई चीज जैसे let's suppose distance of one by two उसका square one by four होगा बोलो तो उसका square और छोटा हो जाएगा yes or no तो यह approach रखके कही बार आपको question आएगा find the area of the maximum find the maximum surface area और वो root में आ रहा होगा function तो अगर area maximum है तो उसका square भी maximum ही होगा yes or no बस आपको यहाद एक चीज चेंज करनी है वो क्या जब भी root based question आए आपको उस question में जो इदर मेरा function है उसको square करना है पर square करके d square नहीं लिखना capital D लिख देना कारण अगर मैं d square को derivate करूंगा वह बनेगा 2d d d dx कहानी पकर में आई मुझे वो नहीं करना सब्सक्राइब यह इसे क्रेमिंग समझो इसे fundamental चीज समझो because I have tried many ideas on this part कि मैं उसको उससे त्रोच से solve कर पाऊ and the question becomes very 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 lengthy is this clear तो मन में हम लिखेंगे क्या सुनना scoring both sides इदर बना d square और इदर बना x square minus 6x plus x4 plus 9 कोई दिक्कत rearrange भी कर दिया उसको sure अब मैं लिखोंगे क्या if d is smaller and if d is small d square is even smaller वह और चुटा हो जाएगा यस और नो तो लेक d square is equal to d which is equal to x4 plus x square minus 6x plus 9 यह step दिमाग में रखना है कब जब function एक root की form में होगा किस form में होगा root की form अब मेरे पास यह function बना अब यह d किसकी terms में है यह d किसकी terms में है इदर कौन सा variable है यार x है तो मैं लिख दूँ d of x is equal to x की power 4 minus x square minus 6x plus 9 कोई दिक्कत नहीं पहला step यह आप भी जाके मेरा function बना पहला step क्या मेरा क्या निकालना derivative तो यह पर क्या कर दूँ दी डैश x export का derivative 4x cube x square का इसका यहाद cubic equation कैसे एक्टराइज होती है कैसे होती है एक्टराइज cubic equation constant को factors लिखो और वो factors function दे करो I hope you remember that देखो इसके critical point निकालने है ना कितने roots निकलेंगे alpha meter और gamma three roots तो आपने यहाँ बेक constant factors लेने हैं अगर किसी को यह नहीं आता तो मेरा यूट्यूब लेक्चर सिर्फ इस पर पड़े हाव तो देख लेना चाहिए वरना बहुत असान है कुछ भी नहीं था इसमें तो मैं क्या करूंगा और पॉसिबल फेक्टर्स और सिक्स क्या होगे सिक्स के फेक्टर्स वन टू फ्री एड और प्लस माइनस साइन ले लेने हैं बैटाई सब आप क्लास नाइंद में करके आ रहे हो सबसे पहला पॉइंट सुनना आप लें डी डैश वन चेक करने हैं जहां पे जीरो बनेगा वह मेरा फेक्टर है यह सुर नो तो यह बना फोर प्लस टू माइनस सिक्स यह जीरो बन गया तो दियर फोर अगर यह बानना है तो फेक्टर कौन होगा यह सोचो यार मैंको सुननी था x माइनस वन एक्स माइनस वन इस टาरोफ दियर मैं इसकद अगया फेक्टर यारे इसके अगलर स्प्र प्या ह dreams कोई भी क्योबे कीसिजन है अबंती कैसे है लीनियर इंटू क्वाड्रेटिक लीनियर इंटू क्वाड्रेटिक या भूले नाइंथ नहीं पड़ी आप लोगों ने लॉग्डाउन पीरेट था हमास अला दिख रहे हैं मरको है वाइसा क्यूबिक तो क्यूबिक जो मैं एक्वेशन थी फोर एक्स क्यूब प्लस टू एक स्कूर एक्स माइनस वन इंटू दा वाजेगा अब आपको क्या इंडिकेटर मिल रहा है क्वाड्रेटिक कैसे निकालो नोंग डिविजन करके शोर यहां भी आप गए 4 एक्स क्यूब प्लस टू एक्स माइनस एक्स माइनस वन से डिवाइड किया यह बना फोर एक्स्क्य प्लस टू में ओगे लॉंग डिविजन पाथी होगी को यह सूर में इसको भी नहीं आती है याद में एक्स क्लास में आजो जैनित में ठीक है वह सखाई जाती है यह फोर एक्स क्यूब याद में शरम में यह अंदी बोल दे हैं सीरिसली नहीं आती है आज आ सिका हूं पर इसके टेंट में 95 मांग सा उसके लिए लॉंग डिजिए जिका रहा हूं जो लास नाइंट का डॉपिक है आज एट में भी शुरू हो जाता है एक्स को किससे मल्टिप्ला कर कि 4x q बने और यह वान भी से होगा पूरा पूरा पॉलिणोमियल मल्टिप्ला होगा तो यह बन गया माइनस फॉर एक्सकुर्ण मैंने इसको साइट पर इसले लिखा है क्योंकि यहां पे एक्सकुर्ण का कोई टाउम नहीं थी अग्ला स्टेप चेंज आप साइन्स यह बना प्लस प भी रखन भी प्लस प्लस ठी साइक्सुर्ण मैंने प्लस नियुक्त करो एक्सका क्या थे इसका मतलब मेरा पॉलिनॉमियल जो बना पी ड़े अमका नियुक्त सो एक्स्वेर प्लस सो एक्स प्लस शिक्स सब एगरी करते हो यहां कोई डाउट किसी को नहीं अब नोटीस करो जब भी तीनों पॉजिटिव होते हैं ना इसकी रूट्स पहले क्रोस चेक करो हां जी मैं मैं इसका डी चेक करो क्या रहा है इसका डी क्या रहा है बी स्कुर माइनस पूर ए और सी क्या नेगिटिव आया पर नहीं आया तो जब दी नेगिटिव पता है रूट्स आर इमेजिनरी और अंड्रियल तो इसकी रूट्स क्या आ गई रूट्स आर अंड्रियल यस और नो तो दैट मीज एकी रील रूट आई डिस्टेंस कभी अरकेंड उसकते हैं बाद 9 लेन में नहीं तो इसका केसे रिजेट हो गया है सो बेरफोर एक्स इस एकोल टो वन इस अंली रियल रूट आले इवाट सब और क्लियर नुए अगर एक्स इगल टो 1 एका और जो एक निया एक अनली रियल है तो एकिकल आ अगला स्टेप क्या है सेकेंड टेस्ट क्या होगा डी डबल डैसे इसका डेरिविटिव दुबारा से करो वना फोर एसक्यूप प्लस टू अब यह किसके चैक करना है एड वन एक बन यह से भी सोचो एक स्कुर्ण एड पोजिटिव क्यों तो यह ग्रेटर वन क्या हो गया तो जैसे यह ग्रेटर देन जीरो हुआ देहरो एक्स इजिकोल टू वन इस पॉइंट ऑफ लोकल मिलिमा ठीक है अब उसने मेरे से क्या मांगा है आखरी पॉइंट फाइंड दा नियरेस्ट डिस्टेंस क्या निकालना है मतलब जो मेरा फंक्शन था उसमें एक्स की कौन से कि बेली पुट करनी है तो मैं क्या करूंगा इधर इधर आ रहा हूं इधर मोव कर रहा हूं पॉट एक्स इप्वल टू बराव किसमें क्या पुट करना है कैपिटल डी में या स्मॉल डी में मैंने मतलब के लिए यह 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 नहीं कहानी पकड़ में तो मैं क्या करूंगा पूट एक्वेशन नुम्बर वन इसमें मुट कर दू तो डी बना वन ना वन अफ्री का होल स्कोर स्कोर अंडरद रूट वैट फिर माइंने टू का स्कोर फोर फ्यू प्लस वन वाइस दिस्टेंच रूट फ़ईक युझिए जिए जिकना बूलना मत किसी भी यहूलत में करिये जी नूट